हेलो फ्रेंड, आप सबका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल Study Team में। तो चलिए आज की क्लास शुरू करते हैं और आज की क्लास में हम हिंदी के 50 महत्वपूर्ण क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। तो पहला क्वेश्चन है कि हिंदी की उत्पत्ति किस अपभ्रंश से मानी जाती है? ठीक है, हिंदी की उत्पत्ति किस अपभ्रंश से मानी जाती है? तो ऑप्शन ए है शौरसेनी, ऑप्शन बी है मागधी, ऑप्शन सी है ब्रज और ऑप्शन डी है ब्राचड़। तो हिंदी की उत्पत्ति किस अपभ्रंश से मानी जाती है? तो हिंदी की उत्पत्ति शौरसेनी अपभ्रंश से मानी जाती है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला है, आँख खोली देखो तो न डैश है और न यहाँ पे खाली स्थान है। कवि देव की इस पंक्ति में रिक्त स्थान की पूर्ति करें। ठीक है, यहाँ पे हमको भरना है कि क्या भरा जाएगा। तो ऑप्शन ए है साहिब मुसाहिब, ऑप्शन बी है मदन महीप, ऑप्शन सी है भग, भगत भगवान और ऑप्शन डी है घन घनश्याम। तो आँख खोली देखो तो न क्या है, यहाँ पे क्या भरा जाएगा? तो यहाँ आँख खोली देखो तो न घन है और न घनश्याम। कौन सा ऑप्शन? तो ये हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला देखते हैं। अगला है, भवानी शब्द का पुल्लिंग शब्द क्या है? भवानी शब्द का पुल्लिंग शब्द क्या है? तो ऑप्शन ए है भवानी, ऑप्शन बी है भगवान, ऑप्शन सी है भगवती और ऑप्शन डी है भव। तो भवानी शब्द का पुल्लिंग क्या होगा? तो इसका पुल्लिंग होगा भव, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है, इलाहाबादी अमरूद मीठे होते हैं, यहाँ क्या विशेषता बताई जा रही है? ठीक है, हमको बताना है कि इसमें क्या विशेषता बताई जा रही है। तो ऑप्शन ए है स्थान, ऑप्शन बी है स्वाद, ऑप्शन सी है गंध और ऑप्शन डी है दशा। तो इलाहाबादी अमरूद मीठे हैं, इसमें क्या विशेषता है? तो इसमें स्थान की भी विशेषता बताई जा रही है और स्वाद की भी विशेषता बताई जा रही है। क्यों? क्योंकि बताया जा रहा है कि अमरूद क्या है, मीठे हैं और ये एक कहाँ की विशेषता है? तो ये एक जगह स्थान की विशेषता बता रहा है, कहाँ की? इलाहाबाद की। तो ये ऑप्शन नंबर ए और दो दोनों सही होंगे। ठीक है, अगला है, संधि के तीन भेद होते हैं, स्वर संधि, डैश संधि, डैश संधि। ठीक है, हमको बताना है कि संधि के तीन भेद होते हैं। तो पहला होता है स्वर संधि और दूसरा और तीसरा बताना है कि कौन कौन से होते हैं। तो पहला क्या होता है? पहला होता है स्वर संधि, दूसरा होता है व्यंजन संधि और तीसरा होता है हमारा विसर्ग संधि। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? ये होगा ऑप्शन नंबर सी। यहाँ पे क्या होगा? व्यंजन भरा जाएगा और यहाँ पे विसर्ग भरा जाएगा। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं हम। अगला है, सौमित्र शब्द निम्नलिखित में से किसका समानार्थी है? सौमित्र शब्द निम्नलिखित में से किसका समानार्थी है? तो ऑप्शन ए है लक्ष्मण, ऑप्शन बी है अर्जुन, ऑप्शन सी है राम और ऑप्शन डी है भीम। तो सौमित्र, सौमित्र किसका समानार्थी है? तो सौमित्र ये लक्ष्मण का समानार्थी है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला है, प्रेरणा स्टूडियो जाएगी में काल का भेद बताइए। प्रेरणा स्टूडियो जाएगी में कौन सा काल है वो बताना है। तो ऑप्शन ए है सामान्य वर्तमान काल, ऑप्शन बी है संभाव्य भविष्य काल, ऑप्शन सी है सामान्य भवि सामान्य भविष्य काल और ऑप्शन डी है अपूर्ण वर्तमान काल। तो प्रेरणा स्टूडियो जाएगी, इसमें कौन सा काल होगा? तो प्रेरणा स्टूडियो जाएगी, ये क्या है? इसमें इसमें क्या हो रहा है? तो ये सामान्य भविष्य काल हो में इसको बताया जा रहा है। तो ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है, संयोग शब्द में उपसर्ग व मूल शब्द कौन से हैं? ठीक है, संयोग शब्द में उपसर्ग और मूल शब्द बताना है कि कौन से हैं। तो ऑप्शन ए है स प्लस योग, ऑप्शन बी है सह प्लस योग, ऑप्शन बी है सन प्लस योग और ऑप्शन डी है सम प्लस योग। तो संयोग में उपसर्ग और मूल बताना है, तो कौन सा होगा? तो ये होगा हमारा क्या होता है कि संयोग में उपसर्ग क्या है? तो इस संयोग में उपसर्ग है सम और इसका मूल शब्द क्या है? तो मूल शब्द है योग। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है, जहां एक शब्द से अनेक अर्थ निकले, जहां एक शब्द से अनेक अर्थ निकले वहां कौन सा अलंकार है? जहां एक शब्द से अनेक अर्थ निकले वहां कौन सा अलंकार है बताना है। तो ऑप्शन ए उपमा, ऑप्शन बी है श्लेष, ऑप्शन सी अनुप्रास और ऑप्शन डी है रूपक। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें? तो जहां एक शब्द से अनेक अर्थ निकले वहां क्या होता है? तो वहां होता है श्लेष अलंकार। ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला है, तीन बेर खाती थी तीन बेर खाती है, यहाँ किस अलंकार का उदाहरण है? तीन बेर खाती थी, तीन बेर खाती थी तीन बेर खाती है, यहाँ कौन सा अलंकार है बताना है। तो ऑप्शन ए उपमा, ठीक है, ऑप्शन बी है वक्रोक्ति, ऑप्शन सी है श्लेष और ऑप्शन डी है यमक। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें? तो इसमें होगा हमारा ऑप्शन नंबर डी। कौन सा है? तो इसमें यमक अलंकार है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है, रामू की तो ऐसी आदत हो गई है कि गोद में बैठकर दाढ़ी नोचे, वाक्य में प्रयुक्त लोकोक्ति का अर्थ क्या है? ठीक है, हमको बताना है कि गोद गोदी में बैठकर दाढ़ी नोचे, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या होगा। तो ऑप्शन ए है भलाई पर भी दुष्टता, ऑप्शन बी है बातें करते रहना, ऑप्शन सी है परेशान करना और ऑप्शन डी है व्यर्थ ही डींगे हाँकना। तो गोदी में बैठकर दाढ़ी नोचना, इस लोकोक्ति का अर्थ क्या होगा? तो इसका अर्थ होगा भलाई पर भी क्या है दुष्टता, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। है गौ शब्द का वचन पहचानिए। ठीक है, गौ शब्द का वचन बताना है। तो ऑप्शन ए है सदा एक वचन, ऑप्शन बी है एक सदा बहुवचन, ऑप्शन बी है सदा एक वचन, ऑप्शन सी है बहुवचन और ऑप्शन डी है सदा एक वचन। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें? गौ शब्द का क्या है? तो ये होता है सदा एक वचन में प्रयोग होता है। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला है, हमारा समाज उन्नति के पथ में है, इस वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है? हमारा समाज उन्नति के पथ में है, इस वाक्य में किस प्रकार की अशुद्धि है वो बताना है। तो ऑप्शन ए है संज्ञा, ऑप्शन बी है लिंग, ऑप्शन सी है कारक और ऑप्शन डी है वचन। तो इसमें क्या है? तो इसमें किस प्रकार की अशुद्धि है? तो इसमें कारक की अशुद्धि है। ठीक है, कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन नंबर सी, ठीक है। अगला है, कठिन कार्य में सफलता प्राप्त करना इस वाक्य के लिए उचित मुहावरा चुने। कठिन कार्य में सफलता प्राप्त करना इस वाक्य के लिए उचित मुहावरा बताना है। तो ऑप्शन ए गढ़ जीत लेना, ऑप्शन बी है छक्के छुड़ाना, ऑप्शन सी है जान हथेली पर रखना और ऑप्शन डी है गंगा नहाना। तो कठिन कार्य में सफलता प्राप्त करना इस, इसका उचित मुहावरा क्या होगा? तो इसका उचित उचित मुहावरा होगा गढ़ जीत लेना, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला है, एक तो करेला डैश डैश लोकोक्ति पूर्ण करना है, ठीक है। हमको इस लोकोक्ति को पूर्ण करना है, तो यहाँ पे क्या होगा? तो ऑप्शन ए दूजा पेड़ भला, ऑप्शन बी है दूजा पेड़ चढ़ा, ऑप्शन सी है दूजा नीम चढ़ा और ऑप्शन डी है दूजा भांग चढ़ा। एक तो एक तो करेला, ठीक है, एक तो करेला डैश डैश इस लोकोक्ति को पूर्ण करना है, तो क्या होगा? एक तो एक तो करेला और दूजा नीम चढ़ा, ठीक है, दूजा नीम चढ़ा, कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है, कवि का सही बहुवचन रूप बताइए, ठीक है, कवि का बहुवचन रूप बताना है, तो ऑप्शन ए कवि वृंद, ऑप्शन बी है कविगण, ऑप्शन सी है कविजन और ऑप्शन डी है कवि वर्ग। तो कवि का सही बहुवचन क्या होगा? तो कवि का बहुवचन होगा कवि गण, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला है, मुदित महीपति मंदिर आए सेवक सचिव सुमंत बुलाए पंक्ति में प्रयुक्त अलंकार बताना है, ठीक है। मुदित महीप मंदिर आए सेवक सचिव सुमंत सुमंत्र बुलाए पंक्ति में अलंकार बताना है, तो ऑप्शन ए श्लेष अलंकार, ऑप्शन बी है यमक अलंकार, ऑप्शन सी अनुप्रास और ऑप्शन डी है वक्रोक्ति। तो इसमें कौन सा अलंकार होगा? तो इसमें क्या है कि यहाँ पे हम देख रहे हैं कि म, यहाँ पे भी म और म, ठीक है, यहाँ पे क्या है कि म वर्ण की, वर्ण का प्रयोग कई बार किया गया है, फिर यहाँ पे स, यहाँ पे भी स और यहाँ पे भी स, तो कौन सा अलंकार होगा? तो ये होगा अनुप्रास अलंकार। अगला है, उचित शब्दों से रिक्त स्थान की पूर्ति करें। दो दो सौ डैश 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 वैष्णवन की वार्ता के रचनाकार गोकुल दास है, ठीक है, हमको ये बताना है कि यहाँ पे क्या भरा जाएगा, ठीक है। तो ऑप्शन ए पचास, ऑप्शन बी हजार, ऑप्शन सी है तीस और ऑप्शन डी है बावन। तो ये क्या है कि दो सौ डैश डैश वैष्णव ये किसकी रचना है? गोकुल दास की, और ये हमको पूर्ण करना है कि यहाँ पे उनकी ये रचना कौन सी है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें? तो ये होगा बावन, ऑप्शन नंबर डी बावन सही होगा। दो सौ बावन वैष्णवन की वार्ता, ये क्या है? ये उनकी गोकुलदास जी की रचना है। अगला है, उषा उदा, उदास आती है में कौन सा अलंकार है? उषा उदास आती है में कौन सा अलंकार है? तो ऑप्शन ए है संदेह, ऑप्शन बी है विभावना, ऑप्शन सी है उपमा और ऑप्शन डी है मानवीकरण। तो उषा उदास आती है इसमें कौन सा अलंकार होगा? तो इसमें होगा ऑप्शन नंबर हमारा डी, क्या है? मानवीकरण। ठीक है, मानवीकरण अलंकार होगा। चलिए अगला देखते हैं। अगला है वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द छांटिए। ठीक है, हमको बताना है कि इसमें से वर्तनी की दृष्टि से शुद्ध शब्द कौन सा है। तो ऑप्शन ए है अभिराम, ऑप्शन बी है अभिराम, ऑप्शन सी है अभिरमन, अभिरम और ऑप्शन डी है अभिराम। तो इसमें हमको बताना है कि अभिराम जो वर्तनी रूप से शुद्ध कौन सा है। तो अभिराम कैसे लिखते हैं? तो अ और भ पे छोटी की मात्रा राम, ये होता है शुद्ध रूप। तो कौन सा ऑप्शन? ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है मोक्ष की इच्छा रखने वाला क्या कहलाता है? मोक्ष की इच्छा रखने वाला क्या कहलाता है? तो ऑप्शन ए जिज्ञासु, ऑप्शन बी है कर्मठ, ऑप्शन सी है उत्सुक और ऑप्शन डी है मुमुक्षु। मोक्ष की इच्छा रखने वाला क्या कहलाता है? तो मुमुक्षु कहलाता है। ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है सिक्का जमाना मुहावरे का अर्थ है, क्या है? सिक्का जमाना मुहावरे का अर्थ क्या है? तो ऑप्शन ए सफलता प्राप्त करना, ऑप्शन बी है जीत जाना, ऑप्शन सी है प्रभाव स्थापित करना और ऑप्शन डी है कड़ी टक्कर देना। तो सिक्का जमाना मुहावरे का अर्थ क्या होगा? तो सिक्का जमाना मुहावरे का अर्थ होगा प्रभाव स्थापित करना, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है निर्देश तेईस से पच्चीस गद्यांश के आधार पर प्रश्नों के उत्तर दीजिए। ठीक है, ये गद्यांश पढ़ना है और इनका उत्तर देना है। तो तेईस नंबर क्या है कि इसके द्वारा उपभोक्ताओं का परोक्ष रूप से शोषण किया जा रहा है। ठीक है, तो ऑप्शन ए व्यापारी, ऑप्शन बी है वस्तु, ऑप्शन सी है विज्ञापन और ऑप्शन डी है कर्ज। तो चलिए गद्यांश पढ़ते हैं और इसका उत्तर देते हैं। तो विज्ञापन आज के औद्योगिक युग में बहुत महत्व रखते हैं। व्यापारी के नजरिए से भी और आम जनता के दृष्टिकोण से भी विज्ञापन व्यापारी को लाभ देने के प्रयत्न हेतु तैयार किए जाते हैं, जबकि विज्ञापनों पर होने वाला संपूर्ण खर्च उपभोक्ताओं पर ही परोक्ष रूप से पड़ता वस्तु की लागत बढ़ जाने से उसके मूल्य में भी वृद्धि हो जाती है। ठीक है, उसके मूल्य में भी वृद्धि हो जाती है। तो यहाँ पे क्या है कि किसके द्वारा उपभोक्ताओं का परोक्ष रूप से शोषण किया जा रहा है। तो इसे यहाँ पे क्या है कि कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें?
तो क्या है कि जो विज्ञापन बनाया जा रहा है उसके द्वारा क्या है, उपभोक्ताओं का शोषण किया जा रहा है, परोक्ष रूप से शोषण किया जा रहा है। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है, विज्ञापन किसके लिए लाभदायक है? तो ऑप्शन ए है बाजार, ऑप्शन बी है व्यापारी, ऑप्शन सी है आर्थिक लाभ और ऑप्शन डी है उपभोक्ता। तो चलिए पढ़ते हैं। विज्ञापन आज के औद्योगिक युग में बहुत महत्व रखते हैं। व्यापारी के नजरिए से भी और आम जनता के दृष्टिकोण से भी विज्ञापन व्यापारी के लाभ देने के प्रयत्न हेतु तैयार किए जाते हैं। किसे? तो व्यापारी के लाभ देने हेतु प्रयत्न। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें? तो इसमें होगा, इसमें होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी सही होगा, व्यापारी। ठीक है। अगला है कि आज के औद्योगिक युग में किसका महत्व बढ़ता जा रहा है? तो ऑप्शन ए विज्ञानों विज्ञापनों के प्रचार प्रसार का, ऑप्शन बी है वस्तुओं की लागत का, ऑप्शन सी है वस्तुओं की गुणवत्ता का और ऑप्शन डी है वस्तुओं की मूल्य का। तो विज्ञान विज्ञापन आज के औद्योगिक युग में बहुत महत्व रखते हैं। व्यापारी के नजरिए से भी और आम जनता के दृष्टिकोण से भी विज्ञापन व्यापारी के लाभ के प्रयत्न हेतु तैयार किए जाते हैं, जबकि विज्ञापनों पर होने वाला संपूर्ण खर्च उपभोक्ताओं पर ही परोक्ष रूप से पड़ता। वस्तु की लागत बढ़ जाने से उसके मूल्य में भी वृद्धि हो जाती है। तो आज के औद्योगिक युग में किसका महत्व बढ़ता जा रहा है? तो आज के औद्योगिक युग में विज्ञापनों के प्रचार प्रसार का क्या है, महत्व बढ़ता जा रहा है। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला है, इनमें से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग की पहचान नहीं करवाता है? ठीक है, इनमें से कौन सा शब्द स्त्रीलिंग की पहचान नहीं करवाता वो बताना है। तो ऑप्शन ए है बोलियां, ऑप्शन बी है देश, ऑप्शन सी है नदियां और ऑप्शन डी है भाषाएं। तो कौन स्त्रीलिंग की पहचान नहीं कराता? तो वो है देश। क्या है ये स्त्रीलिंग की पहचान नहीं कराता। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला है, निम्नलिखित वाक्यों में से अशुद्ध वाक्य पहचानिए। ठीक है, अशुद्ध वाक्य हमको बताना है कि इसमें से कौन सा है। तो वे लोग जा रहे हैं, ऑप्शन बी है उसे जल्दी घर जाना था, ऑप्शन सी है मुझे वहां नहीं जाना है और ऑप्शन डी है पिता ने मेरे से कहा। ठीक है, हमको बताना है कि इसमें अशुद्ध कौन सा है। तो इसमें अशुद्ध कौन सा है? तो इसमें अशुद्ध है, यहाँ पे है छूट गया है, तो इसमें अशुद्ध कौन सा होगा? तो ये होगा ऑप्शन नंबर डी, पिता ने मेरे से कहा। ये क्या है? ये अशुद्ध है। अगला है, बंधन शब्द का उचित विलोम शब्द कौन सा होगा? बंधन शब्द का उचित विलोम हमको बताना है। तो ऑप्शन ए कैद, ऑप्शन बी है स्वतंत्र, ऑप्शन सी है मुक्ति और ऑप्शन डी है बंदी। तो बंधन का विलोम क्या होगा? तो बंधन का विलोम होगा मुक्ति, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है, निम्नलिखित वाक्य में से कौन सा कथन अशुद्ध है? ठीक है, हमको बताना है कि कौन सा कथन अशुद्ध है। तो ऑप्शन ए है कि कल लोगों की भड़ जमेगी, ऑप्शन बी है शायद बारिश हो रही है, ऑप्शन सी है कहाँ जाना है और ऑप्शन डी है हमारे पास समय कम है। तो इसमें अशुद्ध शब्द कौन सा है, अशुद्ध वाक्य कौन सा है? तो इसमें अशुद्ध वाक्य क्या होगा? ऑप्शन नंबर ए होगा। ठीक है, कल लोगों की यहाँ पे भीड़ होगा। ठीक है, भीड़ होगा, तो ये क्या है? ये अशुद्ध वाक्य है। इसका शुद्ध वाक्य क्या होगा? यहाँ पे कल लोगों की भीड़ जमेगी। अगला है, बीजक के रचनाकार कौन है? बीजक के रचनाकार कौन है? तो ऑप्शन ए है तुलसी, ऑप्शन बी है कबीर, ऑप्शन सी है रसखान और ऑप्शन डी है रहीम। तो बीजक के रचनाकार कौन है? तो बीजक के रच बीजक के रचनाकार है Kabir Das ji. Option number B सही होगा। अगला है, निम्न में से कौन सा कोकिला का समानार्थी शब्द नहीं है? कोकिला का हमको बताना है कि समानार्थी शब्द कौन नहीं है। तो ऑप्शन ए है पिक, ऑप्शन बी है मधुकरी, ऑप्शन सी है कोयल और ऑप्शन डी है श्यामा। तो इसमें कोकिला का समानार्थी कौन नहीं है? तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें? तो इसमें होगा ऑप्शन नंबर बी, मधुकरी क्या है ये कोकिला का समानार्थी नहीं है। ठीक है, चलिए अगला देखते हैं हम। अगला है, विशेषण की विशेषता बताने वाला शब्द क्या कहलाता है? विशेषण की विशेषता बताने वाला शब्द क्या कहलाता है? तो ऑप्शन ए है प्रविशेषण, ऑप्शन बी है विधेय विशेषण, ऑप्शन सी है क्रिया विशेषण और ऑप्शन डी है उद्देश्य विशेषण। तो विशेषण की विशेषता बताने वाले शब्द को क्या कहते हैं? तो उसको हम प्रविशेषण कहते हैं। ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला है, उत्साह वास्तव में डैश डैश और यहाँ डैश डैश की मिलीजुली अनुभूति है। शुक्ल जी की इस कथन को पूरा करें, पूरा कीजिए। ठीक है, तो यहाँ पे हमको भरना है कि क्या भरा जाएगा। तो ऑप्शन ए कर्म और फल, ऑप्शन बी है फल और कर्म, ऑप्शन सी है कर्म और मन और ऑप्शन डी है मन और कर्म। तो चलिए इसको पढ़ते हैं और इसको देखते हैं कि इसमें कौन सा उचित विकल्प भरा जाएगा। तो उत्साह उत्साह वास्तव में कर्म और फल की मिलीजुली अनुभूति है। क्या है यहाँ पे? यहाँ पे कर्म और यहाँ पे फल, कर्म और फल की मिलीजुली अनुभूति है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ये होगा ऑप्शन नंबर ए सही होगा। निम्नलिखित में से अनुपयुक्त समानार्थी जोड़ा पहचानिए। ठीक है, हमको बताना है कि अनु इसमें से कौन अनुपयुक्त समानार्थी जोड़ा है उसको हमको बताना है। तो बादल, नीर, ऑप्शन बी है केस बाल, ऑप्शन सी है द्रव्य वित्त, ऑप्शन सी है केला कदली। तो इसमें अनुपयुक्त समानार्थी शब्द कौन सा है? तो इसमें से अनुपयुक्त होगा कि बादल और नीर, ये क्या है? अनुपयुक्त समानार्थी जोड़ा है। ठीक है, अगला है, हमारी भावी हमारा भावी जीवन निसंदेह उज्जवल होगा। हमारा भावी जीवन निसंदेह उज्जवल होगा। मेरे रेखांकित शब्द का विलोम बताइए। ठीक है, भावी काम को विलोम बताना है। तो ऑप्शन ए है भविष्य, ऑप्शन बी है अतीत, ऑप्शन सी है वर्तमान और ऑप्शन डी है पूर्व। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो इसमें होगा कि ऑप्शन नंबर बी, भावी का क्या होगा? अतीत होगा। ऑप्शन नंबर बी सही होगा।
आंचलिक उपन्यासकार की संज्ञा इनमें से किसे दी गई है? आंचलिक उपन्यासकार की संज्ञा इनमें से किसे दी गई है? तो ऑप्शन ए है रामवृक्ष बेनीपुरी, ऑप्शन बी है यशपाल, ऑप्शन सी है फणीश्वर नाथ रेणु और ऑप्शन डी है जैनेन्द्र। तो आंचलिक उपन्यासकार की उपन्यासकार की संज्ञा किसे दी गई है? तो ये होगा हमारा ऑप्शन नंबर सी सही होगा, Phanishwar Nath Renu, option number C सही होगा। अगला है, जो खग हो तो बसे बसेरो करे मिली कलिंदी कुल डैश की डारन। यहाँ पे भरना है कि क्या भरा जाएगा, इसको हमको पूर्ण करना है। तो रिक्त स्थान के लिए सही विकल्प चुनना है। तो ऑप्शन ए है नीम, ऑप्शन बी है पात, ऑप्शन सी है कदम और ऑप्शन डी है छांव। तो जो खग हो तो बसेरो करे मिली कालिंदी कूल, यहाँ पे क्या भरा जाएगा? तो यहाँ पे होगा कदम की डार, ऑप्शन नंबर सी सही होगा, कदम्ब की डार। अगला है, कहानी शब्द का बहुवचन क्या है? कहानी शब्द का बहुवचन बताना है। तो ऑप्शन ए है कहानियाँ, ऑप्शन बी है कहानियाँ और ऑप्शन सी है कहानी और ऑप्शन डी है कहानी हो। तो कहानियाँ का बहुवचन क्या होगा? तो कहानियाँ का बहुवचन होगा कहानियाँ, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अगला है, मुहावरा शब्द किस भाषा का शब्द है? मुहावरा शब्द किस भाषा का शब्द है? तो ऑप्शन ए है अरबी, ऑप्शन बी है उर्दू, ऑप्शन सी है फारसी और ऑप्शन डी है हिंदी। तो मुहावरा शब्द किस भाषा का शब्द है? तो मुहावरा शब्द क्या है? ये अरबी भाषा का शब्द है, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला है, अय के उच्चारण में डैश और डैश की सहायता ली जाती है। रिक्त स्थान की रिक्त स्थान है तो सही विकल्प चुने, ठीक है, हमको बताना है कि यहाँ पे क्या भरा जाएगा। तो क्या होगा कि अय का उच्चारण करते समय किसका किसका किसकी किसकी सहायता ली जाती है? तो अय का उच्चारण करते समय अगर हम अय का उच्चारण करेंगे तो किसकी सहायता लेंगे? तो हम कंठ का, कंठ और तालु की सहायता लेंगे। किसकी? कंठ और तालु की। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ऑप्शन नंबर डी सही होगा, कंठ तालु। अगला क्वेश्चन है, प्रस्तुत विकल्पों में से लोकोक्ति को पहचानिए, ठीक है, प्रस्तुत विकल्पों में से लोकोक्ति को पहचानिए। तो ऑप्शन है तिल का लड्डू बनाना, ऑप्शन बी है घाट घाट का जूस पीना, ऑप्शन सी है टेढ़ी उंगली से अचार निकालना और ऑप्शन डी है आ बैल मुझे मार। तो इसमें इसमें हमको लोकोक्ति बताना है कि कौन इसमें लोकोक्ति है। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो आ बैल मुझे मार, ये क्या है? ये लोकोक्ति है, ठीक है, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है, हिंदी साहित्य की प्रथम कहानी का नाम क्या है? हिंदी साहित्य की प्रथम कहानी का नाम क्या है वो बताना है। तो ऑप्शन ए है इंदुमती, ऑप्शन बी है प्रेम सागर, ऑप्शन सी है रानी केतना की कहानी, रानी केतकी की कहानी और ऑप्शन डी है आकाश दीप। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा इसमें?
हिंदी साहित्य की प्रथम कहानी कौन है? तो वो है इंदुमती, ऑप्शन नंबर ए सही होगा। अगला है, जहाँ एक ही शब्द से, जहाँ एक ही शब्द एक से अधिक बार आए तथा भिन्न भिन्न अर्थ हो, वहाँ कौन सा अलंकार होता है? जहाँ एक ही शब्द एक से अधिक बार आए तथा भिन्न भिन्न अर्थ हो तो वहाँ कौन सा अलंकार होगा? तो ऑप्शन ए श्लेष, ऑप्शन बी अनुप्रास, ऑप्शन सी है यमक और ऑप्शन डी है अर्थालंकार। तो वहाँ कौन सा अलंकार होगा? तो जहाँ एक ही शब्द, जहाँ एक ही शब्द एक से अधिक बार आए तथा भिन्न भिन्न अर्थ हो, वहाँ क्या होगा? वहाँ यमक अलंकार होगा। ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा भाषा का मौखिक रूप है? ठीक है, हमको बताना है कि भाषा का मौखिक रूप क्या है। तो ऑप्शन ए पत्र, ऑप्शन बी है परियोजना, ऑप्शन सी है निबंध और ऑप्शन डी है परिचर्चा। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो भाषा का मौखिक रूप क्या है? तो भाषा का मौखिक रूप है परिचर्चा, ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है, सन 1955 में साहित्य अकादमी पुरस्कार किसे प्रदान किया गया था? तो ऑप्शन ए है Bhagwati Charan Verma, option B Amrit Rai Amrit Rai, option C है अज्ञेय और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ये होगा ऑप्शन नंबर डी, इनमें से कोई नहीं। गबन किस रचनाकार की रचना है? गबन किस रचनाकार की रचना है? तो ऑप्शन ए श्याम सुंदर दास, ऑप्शन बी है रामचंद्र शुक्ल, ऑप्शन सी है मुंशी प्रेमचंद और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो गबन किसकी रचना है? तो गबन मुंशी प्रेमचंद की रचना है, ऑप्शन नंबर सी सही होगा। अगला है, सही शब्द को पहचानिए। ठीक है, सही शब्द हमको बताना है कि वर्तनी रूप से इसमें शुद्ध कौन सा है। तो षड्यंत्र लिखा है, तो षड्यंत्र का शुद्ध रूप हम कैसे लिखते हैं षड्यंत्र को? तो षड्यंत्र ऐसे शुद्ध रूप लिखा जाता है। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन सही होगा? तो ये होगा ऑप्शन नंबर डी सही होगा। अगला है, इनमें से कौन सा अर्थालंकार का भेद नहीं है? ठीक है, अर्थालंकार का भेद नहीं है वो बताना है। तो ऑप्शन ए अतिशयोक्ति, ऑप्शन बी है यमक, ऑप्शन सी है रूपक और ऑप्शन डी है उपमा। तो अर्थालंकार का कौन सा, कौन भेद नहीं है वो बताना है, तो कौन सा होगा ऑप्शन नंबर? तो क्या है कि यमक क्या है, ये अर्थालंकार का भेद नहीं है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। तो चलिए आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।